जैसा कि आप लोग जानते हैं फ्रेंड्स रोहान इब्राहिम की ऊपर हमेशा टोलर्स कुछ ना कुछ बोलते ही रहते हैं और इस बार तो टोलर्स ने हद ही कर दी रोहान को इनेक्टिव बोलने के साथ वो ये भी कह रहे हैं कि रोहान अपने आप से चलता क्यों नहीं है हमेशा बैठा क्यों रहता है और दीपी का अबराहिम हमेशा उसे गोद में उठाए रहती हैं। रूहान को नीचे छोड़ने की जरूरत है। और रूहान को डॉक्टर को दिखाने की जरूरत है। तो आपका क्या मानना है, इस बारे में क्या रूहान वाकई में एबनॉर्मल है। हम तो यह नहींनहीं मानतें क्योंकि इतना प्यारा बच्चा कभी लग रहा है आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब